इस चर्चा के रिकॉर्ड होने के बाद वोडाफोन की सीईओ निक रीड ने कहा कि पत्रकारों ने उनकी बातों को संदर्भ से अलग जाकर पेश किया। यू टर्न करके उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi और दूरसंचार मंत्री Ravi Shankar Prasad को बुधवार के 13 नवंबर को चिट्ठी लिखा कि उनकी कंपनी भारत के प्रति प्रतिबद्ध है। रीड की ये टिप्पणी तब आई जब भारत सरकार ने उनकी लंदन में की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान टिप्पणी पर मजबूती से नाखुशी जताई। फिर भी जमीनी सच्चाई जहाँ थी वही है। अभी डिपार्टमेंट ऑफ़ टेलीकम्युनिकेशंस यानी कि दूरसंचार विभाग ने Airtel और आइडिया वोडाफोन जैसे कंपनी का अपना बकाया राशि भुगतान करने के लिए नोटिस भेजा है। और गुरुवार को इन दोनों कंपनियों की शेयरों के कीमत में ज़बरदस्त गिरावट दर्ज हुई।
न्यूज़ क्लिक पे आपका स्वागत है। आज चर्चा करेंगे टेलीकॉम सेक्टर की क्राइसिस के ऊपर। हमारे साथ पौरंजय गुहा ठाकुरता है, जो इस विषय इस विषय पे और दूसरे विषयों में भी अपनी दखल अंदाजी रखते हैं। पौरंजय, ये जो इशू है इस वक्त, निक रीड जो वोडाफोन के सीईओ है, कह चुके हैं कि ये अगर चलता रहा तो हिंदुस्तान की मार्केट से उनको विदाई लेना पड़ेगा, क्योंकि उनकी नेटवर्थ ज़ीरो हो चुका है। और उन्होंने कहा है कि ये जो सिचुएशन है सरकार, कोर्ट और कंपटीशन द्वारा की गई है और ये बहुत दिन से वो कह रहे हैं, इसका कोई सुलह निकल सुलह कुछ निकल नहीं रहा है इससे। आपका इसके बारे में क्या लगता है?
पहले दो चार बात मैं कहना चाहता हूँ। जो वोडाफोन का जो चीफ एग्जीक्यूटिव है, जो लंदन में मंगलवार के दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, एक मीडिया एक सम्मेलन में, उन्होंने, आपने बिल्कुल ठीक कहा, उन्होंने कहा जिस स्थिति में है हमने एक रुपया या एक पाउंड या एक डॉलर भी निवेश करने के लिए तैयार नहीं।
प्रेस कॉन्फ्रेंस के
और ये भी कहा, नाम किया इन्होंने मुकेश अंबानी जी का। उन्होंने कहा जे जिस तरह से उनको दबाव आया है और जिस तरह से ट्राई, जैसे telecom regulatory authority of India, ये जो पूरा दूर संचार क्षेत्र का नियंत्रण कर रहे हैं, रेगुलेशन कर रहे हैं, ये एक कंपनी को ज़्यादा फायदा मिल रहा है, वो है मुकेश अंबानी और ये है RelianceJio.
Jio
और इनका लंबा इतिहास है, 2007 से भी वो नाराज़ है और आयकर विभाग के साथ अलग बात है। मगर आज जो झगड़ा है एकदम सार्वजनिक आज है, क्योंकि साथ साथ कुछ दिन पहले RelianceJio भी कहा सरकार को कि इन लोग को मदद मत कीजिए, आइडिया वोडाफोन को मदद मत कीजिए, AirtelBharti को मदद मत कीजिए।
मदद दीजिए।
क्यों क्यों क्यों? इसका कारण क्या है? 24 अक्टूबर 2019 में सबसे उच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट का एक खंडपीठ, जिसके नेतृत्व में जस्टिस अरुण मिश्रा थे और साथ साथ अब्दुल नजीर जी और एम आर शाह जी थे, उन्होंने कहा कि जिस तरह से आपने कंपनी का जो आय है, जो ग्रोस रेवेन्यू है, और उसके साथ क्या क्या आप निकाल देंगे, जो आपका जो लाइसेंस दे रहा है कैसे आपने कैलकुलेट करेंगे, हाँ, License Fee.
License Fee.
इसमें ये कंपनियों को पंद्रह कंपनी का नाम क्या, मतलब आज तो बाकी रह गया तीन और निजी निजी क्षेत्र में और सरकारी क्षेत्र भारत संचार निगम लिमिटेड और महानगर टेलीफोन है। ये तीन कंपनियों को इकट्ठा नब्बे हजार करोड़ से भी ज्यादा देना पड़ेगा और नब्बे दिन के अंदर। और इसमें सबसे ज्यादा देना पड़ेगा किसको? भारती Airtel को बयालीस हजार करोड़, आइडिया वोडाफोन को चालीस हजार करोड़ लगभग, मगर RelianceJio को कुछ भी देने नहीं दे पाए, तेरह दशमलव तीन पांच करोड़। तो एक तरह से अगर ये कंपनी को नब्बे दिन के अंदर इतना पैसा देना पड़ेगा तो कंपनी डूब जाएगा। ये साफ-साफ निक रीड ने कहा। और Bharti Airtel ऐसा नहीं कहा, मगर चौदह साल के बाद पहला बार ये Bharti Airtel नुकसान में चल रहे हैं। और ये तो साफ है कि इस तरह से अगर आप चलेंगे तो ये क्षेत्र आगे नहीं बढ़ पाएगा।
दूसरी बात इसका और एक पहलू जो है कि इस वक्त इन कंपनियों की टेलीकॉम सेक्टर की पूरी जो लॉसेस है, जो बैंक लोन्स के तहत वो कवर कर रहे हैं इस वक्त, वो करीब सात लाख करोड़ की है।
बिल्कुल ठीक कहा आपने,
तो ये एक सिर्फ सिर्फ टेलीकॉम कंपनियों के लिए झटका नहीं होगा, बैंक्स के लिए भी सवाल आ जाएगा, सात लाख करोड़ उनको कैसे वापस मिलेगा। तो ये
क्योंकि इनका कर्ज बढ़ जाएगा, ये एनपीएस हो जाएगा, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स।
एनपीएस हो जाएगा। तो ये जो टेलीकॉम सेक्टर जिसमें पहले करीब बारह तेरह कंपनियां थी, अब मूलतः तीन निजी कंपनी और एक पब्लिक सेक्टर कंपनी MTNL को गिने तो दो, यही अब बचा हुआ है। तो अगर ये भी डूब जाते हैं तो Jio के अलावा खा, कुछ खास बचेगा नहीं। हम अभी भी देख सकते हैं जिस तरह से इस वक्त भारती Airtel और वोडाफोन की सर्विसेज की ऑलरेडी जितने क्राइसिस दिख रहा है इस वक्त।
क्योंकि आप देखिए जिस तरह से जिसके पास जो Airtel का उपभोक्ता है, जो आइडिया वोडाफोन, कॉल ड्रॉप्स कितना बढ़ गया।
बिल्कुल
आप देखिए आज अगर एक कंपनी को इतना उनका शक्ति बढ़ जाता है तो ये उपभोक्ता के हित में है, देश के हित में है, यही सवाल उठ जाता है।
यही सवाल उठ जाता है।
क्योंकि आज देखिए ये साफ हो गया कि अगर उससे पहले दो कदम मैं पीछे हट के दो चीज का एक समिति गठन किया सरकार ने, इसमें कैबिनेट सेक्रेटरी है राजीव गौबा जी, इसके जो telecom department department of telecom का जो जो सचिव है अंशु प्रकाश जी, जो वित्त मंत्रालय जो सचिव है राजीव कुमार जी और कानून मंत्रालय के जो सचिव है अनूप मेंदीरत्ता जी, इन लोग को अभी एक कुछ ये जो बहुत बड़ा एक समस्या है, इसको कैसे समाधान हो सकता है? क्या आप दो साल के लिए कह देंगे नहीं आप कुछ मत दीजिए, या आप कहेंगे कि और ज़्यादा समय मिलेगा? और जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, आप किस तरह से पैसा खर्च करेंगे जो ग्रामीण इलाका है, जहाँ पे सिर्फ BSNL MTNL का अभी टावर्स हैं, जहाँ पे जो दूर जगह में है, ये है एक फंड होता है USOF universal services obligation fund, इनका के ऊपर भी असर पड़ जाएगा। तो एक तरह से पूरा आप ये जो आज जो दूरभाष क्षेत्र है और दूरभाष यंत्र का जो उपभोग करते हैं उपभोक्ता, आप मैं देश में आज 135 करोड़ लोग हैं, 120 करोड़ सिम है, यानी कि सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल लगभग सत्तर से, से, से साढ़े पचहत्तर करोड़ लोगों का पास हैंडसेट है, मोबाइल फोन्स है, दूरभाष यंत्र है, इसमें आधा के आसपास इंटरनेट एनेबल्ड है। तो ये सब क्या कहाँ पे हम जाएंगे अगर ये क्षेत्र में एक ही कंपनी बाकी रहेगा? तो मैं समझता हूँ
पहली पहली बात पहुंच जाए, अगर ये होगा तो आधा, लगभग आधा उपभोक्ता उनकी फ़ोन काम करना बंद हो जाएगा, क्योंकि Airtel वोडाफोन दोनों अगर विड्रॉ कर जाता है, जो अभी वोडाफोन वाले कह रहे हैं ख़ास तौर से, तो फ़ोन बंद हो जाएगा।
अब अब अभी साठ फीसदी के आसपास, क्योंकि आपका वोडाफोन का तीस है और Airtel का, हाँ।
बहुत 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 सारे लोगों के पास डुअल सिम है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ, पर उसको पचास हो साठ हो उसको छोड़ दे, एक बहुत बड़ा संख्या जो है उसकी फ़ोन काम करना बंद कर जाएगा।
जी जी जी, ठीक ठीक, बिल्कुल।
ये भी आप कह सकते हैं कि इन कंपनी ख़ास तौर से वोडाफोन और Airtel जो है, इन्होंने License Fee देने के इनकार करके एक्चुअली एक ग्रॉस रेवेन्यू पर रेवेन्यू शेयर मॉडल पे आए थे। तो आज तब उनको नहीं लगा था कि इसमें क्या खतरा है, उस वक्त उनको License Fee बहुत ज़्यादा भीतिप्रद लगा। तो आज इसके लिए भुगत रहे कि पंद्रह साल बाद अब समझ में आ रहा है कि लाइसेंस शेयर करने से नुकसान क्या है, पर उस बात को छोड़ देते इस वक्त क्योंकि इतिहास है,
हाँ, इस इस हाँ, क्या है, क्या License Fee में होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। एक चीज और, जो सरकार के पास जो राजस्व आ रहे हैं, जो एक तरह से 2015-16 में सबसे ऊपर चला गया, 2015 साल में दो लाख करोड़ से भी ज्यादा, दो लाख सैंतीस हजार छह सौ छियानवे करोड़ सरकार को मिला है। उसके बाद लगातार गिर रहे हैं।
फॉल हो रहा है।
इसका कारण क्या है?
यही कंपनियां एक ज़माने में License Fee देने से इनकार करके रेवेन्यू शेयर मॉडल पे गए।
और बहुत दिन से इस बात पे बहस किया कि रेवेन्यू का कितना शेयर देना चाहिए। बेसिक जो इशू है कि License Fee पे बहस इन्होंने बाद में शुरू किया कि एडजस्टेड ग्रॉस रेवेन्यू क्या होगा और इसके लिए 10 10 से 15 साल केसेस चल रहे हैं। अब ये सवाल आया कि it has come at a time, एक वक्त इस वक्त पे आया है जबकि Jio मार्केट पे आ चुका है। अब करीब करीब वॉइस कॉल्स के लिए चार्ज पहले तो कुछ नहीं करता था, अब मामूली चार्ज करना शुरू किया है। तो ये जो चेंज हुआ है उनके लिए ये जजमेंट भी उसी वक्त आया है। और ये बहुत दिन से BSNL ख़ास तौर से ये रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ को बता रहे हैं, दूसरे कंपनियां भी बता रहे हैं कि प्रेडेटरी प्राइसिंग है, इसके वजह से हमको बैंक, हमारी बैंक्रप्सी हो जाएगी। Jio के पास पैसा है क्योंकि रिलायंस ऑयल और भी सेक्टर्स पेट्रोकेमिकल्स इससे पैसा लाके यहाँ पर डाल रहा है, तो इट्स एन अनफेयर कंपटीशन। अब लग रहा है इनकी बात तो सही है,
बिल्कुल ठीक कहा। देखिए, हमें ये मालूम है, जैसे वोडाफोन का सीईओ ने साफ कह दिया कि हमें एक पैसा और निवेश नहीं करना है भारतवर्ष में। हमें ये भी मालूम है कि चौदह साल के बाद Bharti Airtel नुकसान में चल रहे हैं। Jio का कितना नुकसान है हमें मालूम नहीं है, क्योंकि ये और भी एक बड़ा एक संस्था है जो भारतवर्ष के सबसे बड़ा निजी प्राइवेट कॉरपोरेट कंपनी है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। बहुत कुछ है इसमें, कच्चे तेल का रिफाइनिंग चलता है, पेट्रोकेमिकल्स हो रहे हैं, कुछ रिटेल में चल रहे हैं, बहुत सारे। तो हमें मालूम नहीं है कहाँ से कितना पैसा आया। मगर जैसे आपने कहा, प्रेडेटरी प्राइसिंग का मतलब क्या है? जिसके पास बल है, जिसके पास पैसा का बल है, हम इतना कम रेट कर देंगे कि बाकी को बाजार से हम बाहर कर देंगे।
आउट कर देंगे,
तो एक तरह से एक समय जैसे हमने कहा पंद्रह कंपनी थे, वो कम होके आज तीन हो गया निजी क्षेत्र में और सरकारी क्षेत्र में। तो ये भी अगर खत्म हो जाएगा और एक या दो बाकी रहेगा, तो ये क्या जनहित में है, ये उपभोक्ता के हित में है? उस समय तो अगर कंपटीशन नहीं होगा तो अब वो कुछ भी कर सकते हैं।
तो कुछ भी दाम बढ़ा सकता है।
तो यही अभी समय बताएंगे कि सचमुच ये सरकार क्या करेंगे या नहीं करेंगे। सरकार के जो नीति है, और आज भी काफी साल से, और जो ट्राई है, telecom regulatory authority of India, जो अंग्रेजी में हम कहते हैं लेवल प्लेइंग फील्ड, और अगर आप सबको एक तरह से सबको आप मौका मिलना चाहिए बाजार में आके एक दूसरे के साथ कंपटीशन में, प्रतिद्वंदिता में, अगर ये खत्म हो जाता है तो मैं समझता हूं उपभोक्ता के लिए खराब है, जनहित में नहीं है। और एक भी और मुद्दा है, देखिए, RelianceJio सिर्फ आपको दूरभाष यंत्र में आपको बातचीत करने का सेवा नहीं दे रहे हैं, इंटरनेट का सेवा दे रहे हैं। आप क्या पढ़ रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, क्या दिख रहे हैं, उन्हीं का कंपनी आज एक जगह में है। बहुत सारे लेख, बहुत सारे वीडियोस, बहुत सारे टीवी प्रोग्राम्स ये भी दे रहे हैं। तो एक कंपनी या एक संस्था जिसके शीर्ष में भारतवर्ष के सबसे अमीर व्यक्ति है, अगर उनका पूरा समाज के ऊपर और पूरा अर्थव्यवस्था के ऊपर इतना इनका जो नियंत्रण प्रभाव होना चाहिए कि नहीं, हम समझते हैं कि नहीं होना चाहिए।
नियंत्रण हो जाता है, ये सवाल ये सवाल है। मोनोपोली का सवाल जो है फिर खड़ा हुआ है, कंपटीशन के जगह पर पूरा मोनोपोली की ओर बढ़ रहा है। पौरंजय, बातचीत के लिए धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। देखते रहिएगा न्यूज़ क्लिक।